कार्यक्रम के देखइया छत्तीसगढ़ के जम्मो किसान भाई बहनी हो, तुहर मन के स्वागत है। मैं तो यही कहूँ संगी का, काहिन फूल के अजरा गजरा, काहिन फूल के हार, काहिन फूल के अजरा गजरा, काहिन फूल के हार, काहिन फूल के माथे टिकुलिया, सोला वो सिंगार, मैया फूल गजरा गूथे हो मालिन के देहरी फूल गजरा। हाँ संगी हो, नवरात्रि के समय चलत हवय और माता के सेवा में सब झन तुमन लगे हवव, तो हमरो डहर ले KRISHI DARSHAN Raipur के डहर ले आप सब झन ला ये नवरात्रि के बहुत बहुत शुभकामना और बधाई। संगी हो, ये बात सच है कि अभी नौ दिन ले हम माता के सेवा करबो, लेकिन हमारे छत्तीसगढ़ के ऐसे किसान हैं जिन मन आठों काल बारह महीना तुमन माता के सेवा करता, वो माता है धरती माता। संगी हो, धरती माता के तुमन सेवा करता और तुम्हार सेवा के जो फल है तेला केवल तू ही भर मन नहीं खाओ, संसार के जतका जीव है तेन सब का सब वो फल हमन खातन संगी हो। लेकिन एक बात पक्का है कि मेहनत के फल तब बहुत ज़्यादा अच्छा बढ़ जाते जब ओमा शासन के द्वारा या बड़े लोगों के द्वारा सहयोग जब वो मिलते, तब तुम्हार जो मेहनत है तेने एक की जगह में दस गुना फायदा देते संगी हो। ओकरे सेती हमार जो छत्तीसगढ़ के कृषक हैं, किसान हैं, ओमन ला शासन के द्वारा उनकर खेती से संबंधित जतका चीज़ है, बीज है, यंत्र है और बहुत सकन जतका योजना है, ये योजना में शासन के द्वारा का का सहयोग मिल सकत है या मिलत है, जिन ला हमारे किसान भाई मन कई जन मन जानत हैं, कतको नहीं जानते संगी हो। तो ओकरे सेती शासन के द्वारा कृषक मन ला दे जाने वाले जो सुविधा है वही विषय में चर्चा करबो संगवारी हो। और ये विषय से संबंधित कोई भी सवाल तुम्हारे मन में होई तो तुहू मन सीधा आज फोन लगा के हमारे से बात कर सकत हो। हमारे बीच में जो ना आए सर देखर से तुम जवाब ले सकत हो। तो मैं तुम्हारा फोन नंबर बता देता हूँ, एक आठ शून्य शून्य दो तीन तीन नौ चार एक आठ। हाँ संगी हो, यही नंबर में तुमन फोन लगा हो, सीधा तुम्हारे सवाल के जवाब मिली। संगी हो, आज के हमारे विषय के विशेषज्ञ के रूप में हमार रायपुर के कृषि विभाग के संयुक्त संचालक श्री गयाराम जी आज हमारे बीच में पधारे हुए हैं। तो आओ उखर के स्वागत करें। सर आपके बहुत बहुत स्वागत है, जय जोहार है।
बहुत बहुत धन्यवाद। जय जोहार।
तो हमारे किसान भाई मन ला ऐसे कौन कौन से सुविधा है <clears throat> जिन शासन द्वारा मिला तिला तो बताना है, संग में अभी जो समसामयिक स्थिति है, ये स्थिति में अभी किसान भाई मन ला अपन फसल पर का करना चाहिए और किस प्रकार के सहयोग शासन सुन ले सकत है।
जी। हाँ, हाँ। अ, वर्तमान समय में जैसे अ, खरीफ का जो प्रमुख फसल धान है उसका बाली और गभोट के अवस्था में है और रबी का समय अब तैयारी का समय है।
हम्म।
तो किसान भाइयों को सबसे पहले धान की अ, फसल की सुरक्षा, जैसे वर्तमान में लगातार बारिश हो रहा है और इस समय कीड़े और बीमारी का सबसे ज़्यादा प्रकोप होता है, खासकर से तना छेदक है या भूरा माहू है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो ऐसे समय में ब्लास्ट की बीमारी और अ, बैक्टीरियल जो बीएलबी जिसको बोलते हैं, इस प्रकार की बीमारियां धान के अ, खेतों में अक्सर देखने को मिलता है।
तो किसानों को अपने फसल की सुरक्षा के लिए और रबी फसल की तैयारी के लिए विशेषकर ध्यान देना होगा। खासकर से जो सब्जी उत्पादक किसान हैं उनको अपनी शीतकालीन सब्जियों की नर्सरी तैयार करने के लिए इस समय ध्यान देना पड़ेगा। तो किसानों को दो दी जाने वाली सुविधाएं में है, जैसे फसल को सुरक्षा के लिए हमारे कृषि विभाग में जो किसानों को फसल को बचाने के लिए जैसे पौध संरक्षण औषधियों पे पाँच एकड़ तक के किसानों के लिए पाँच एकड़ तक अधिकतम लाभ दिया जाता है और पाँच सौ रुपये प्रति हेक्टेयर उसमें अनुदान दिया जाता है।
हम्म हम्म। अच्छा।
और कीटनाशक दवाई खरीदते हैं बाजार से, लाइसेंसी व्यापारी से, तो उनको पच्चीस सौ रुपये अधिकतम अनुदान किसान भाइयों को दिया जाता है इसमें राष्ट्रीय खाद्य हाँ हाँ, कीड़ा बीमारी से बचाने के लिए किसान भाइयों को अपने फसलों की सुरक्षा के लिए कीड़े बीमारी की दवाई खरीदते हैं, उस पर अनुदान का प्रावधान दिया जाता है इसमें।
अच्छा। ये रोग बीमारी में लड़े बर कीड़ा मकोड़ा पकड़े बर। जी जी। बिल्कुल, बहुत बढ़िया बताया सर।
जी जी।
अच्छा सर, ये एक बात पक्का है कि अगर कहूँ बीजा अच्छा नहीं रहीस तो कतको खातू माटी डारो, कतको मेहनत करो, वो जो है तेन फसल अच्छा उत्पादन नहीं मिल पावे।
हाँ। जी जी जी।
तो बीजा से संबंधित कौन कौन से सुविधा शासन के द्वारा हमारे किसान भाई मन ला मिल सकत है?
हाँ। अ, बीजों बीज के लिए किसान भाइयों को सुविधाएं तो दी जाती हैं कि उनके जो सहकारी समिति हैं या बीज निगम है, वहाँ किसान अगर प्रमाणित बीज, आधार बीज लेते हैं तो किसान भाइयों को उसमें अनुदान की जो राशि है वो घटा करके किसानों को बीज उपलब्ध कराया जाता है।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म।
इसमें प्रमाणित बीज भी है और आधार बीज भी है।
अच्छा। हाँ।
तो किसान को जो बीज उपलब्ध कराता है उसमें अनुदान की राशि कम करके किसानों को उपलब्ध कराई जाती है।
हम्म हम्म।
उसमें उच्च गुणवत्ता युक्त प्रमाणित बीज भी है, आधार बीज है। धान के अलावा अन्य फसलें जो है दलहन तिलहन के भी बीज जो है सहकारी समिति के माध्यम से किसान को उपलब्ध कराया जाता है।
हम्म हम्म। तो ये कौन कौन किसान ला कतेक कतेक बीजा के संबंधित सुविधा मिल सकत है, छोटे बड़े के हिसाब से?
अ, इसमें छोटे बड़े अ, सभी किसानों को इसमें बीज का लाभ दिया जाता है।
अच्छा।
और इसमें उनके जो किसान क्रेडिट कार्ड में जो उसके केसीसी का लिमिट है उसमें उपलब्ध उनके जो जितनी ज़मीन है, ज़मीन के आधार पर उनको किसानों को बीज जो है उपलब्ध कराया जाता है।
हम्म हम्म। हम्म। अच्छा, पचास एकड़ तो उन्होंने सुविधा मिल सकत है जेकर पास जिनके हाँ।
हाँ, अगर किसान क्रेडिट कार्ड उनके पास में है, किसान जो भूमिधारी है, भूमिधारी होना आवश्यक है और उनका किसान क्रेडिट कार्ड या सहकारी समिति के सदस्य हो तो निश्चित रूप से उनको बीज का लाभ वहाँ पर मिल सकता है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, ये किसान एक भाई अगर लाभ ले बर कहाँ जाए, काकर से संपर्क करें?
और अ, इसके लिए किसान भाई जाकर बीज निगम में, सहकारी समिति में, कृषि विभाग के कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं। अच्छा, दूसरा ये भी है कि किसान अगर नगद में भी बीज प्राप्त कर स-, करना है तो उनको अ, बीज निगम या के प्रक्रिया केंद्रों में और कृषि विभाग में, साथ ही साथ में सहकारी समिति में बीज उपलब्ध होता है, चाहे रबी का बीज हो या खरीफ का बीज हो।
अच्छा। हम्म। ऐसे सब सब प्रकार के बीज मतलब?
हाँ, सभी दलहन, तिलहन, अनाज, मक्का, गेहूं, धान सभी किस्मों के बीज मिलता है।
अच्छा अच्छा। अ, ये तो बहुत बढ़िया बताओ। कृषि जो सामग्री है, अब काबर बिना सामग्री के तो खेती किसानी हो नहीं सके, एकदम एकदम बहुत जरूरी होते।
जी। हाँ हाँ, जरूर जरूर जरूर, निश्चित रूप से। हाँ।
तो ऐसे कौन कौन से सामग्री है जेकर बारे में सरकार के का का योजना है, का का सुविधा है हमारे किसान भाई मन बर?
जी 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 जी। इसमें अ, जैसे खेती के लिए शुरू से जैसा मृदा परीक्षण है, मिट्टी से लेकर के बीज से लेकर के फसल के कटाई तक की विभिन्न प्रकार की कृषि आदान सामग्री की आवश्यकता होती है।
हम्म। हम्म।
जैसे मिट्टी परीक्षण कार्ड है, बीज है, बीजोपचार औषधि है, निदानाशक है, पौध संरक्षण औषधि है, सिंचाई की सुविधाएं के लिए पंप है, फसल कटाई के लिए यंत्र है, पौध संरक्षण यंत्र, इस प्रकार से जितने भी खेती के लिए उपयोग के लिए कृषि आदान है, जिसको हम कृषि आदान बोलते हैं, कृषि की सामग्री, उसके लिए केंद्र पोषित राज्य पोषित योजनाओं में अनुदान का प्रावधान है।
हम्म। हम्म।
और अनुदान के लिए हाँ केंद्र शासन दोनों से है और इसमें अनुदान किसान को दिया जाता है।
अच्छा शासन हमारे राज्य शासन से भी और केंद्र से दोनों डाल है। अच्छा।
जैसे मान लीजिए मिट्टी परीक्षण का कार्ड है तो मिट्टी परीक्षण का कार्ड किसानों को उनको मिट्टी का परीक्षण करके निःशुल्क प्रदाय किया जाता है।
हम्म हम्म। हम्म।
उसी प्रकार से जैसे आ, मैंने आपको बीज के लिए बताया, बीज में अनुदान का प्रावधान रहता है।
हम्म।
बीज उपचार औषधि के लिए पचास परसेंट अनुदान पर बीज उपचार औषधि जैसे थायरम है या फिर कार्बनडाजाइम है या जो भी ट्राइकोडर्मा है, जो ओपन मार्केट से खरीदते हैं या फिर बीज निगम से लेते हैं तो किसान को उसमें भी अनुदान का प्रावधान दिया जाता है।
हम्म। जी अच्छा एकर अतिरिक्त जैसे पंप खोदवावत है हमारे किसान भाई मन ह या ट्रैक्टर लेना चाहते हैं या पाइपलाइन बिछाना चाहते हैं तो ए- एमन में कैसे का का सुविधा है?
हम्म जी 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 हम्म हाँ हाँ कृषि यंत्र लेना चाहिए पाइपलाइन के लिए। इसमें भी है, जैसे एक शाकंभरी योजना है, जैसे डीजल पंप और विद्युत पंप क्रय करने के लिए, उसमें किसानों को पचहत्तर परसेंट अनुदान का प्रावधान है।
हम्म। अच्छा।
और दूसरा नलकूप लगाना चाहते हैं तो उसमें नलकूप के लिए पंप में और खनन पे, उसमें भी किसान भाइयों को अनुदान दिया जाता है।
हम्म।
जैसे सामान्य वर्ग के किसानों को पच्चीस हज़ार रुपये का अनुदान है और जो अनुसूचित जाति जनजाति के किसान हैं उनको तिरालीस हज़ार रुपया और अन्य पिछड़ा वर्ग के किसान हैं उनको पैंतीस हज़ार रुपये का अनुदान का प्रावधान इसमें दिया जाता है।
हम्म। हम्म। जी अच्छा जैसे बहुत ट्रैक्टर वगैरह जैसे खरीदना चाहते हैं किसान भाई मन ह या रो, रोपा लगाए के मशीन वगैरह खरीदना चाहते हैं तो एमन के लिए कतेक सु- किस टाइप के अनुदान है कैसे एकर सुविधा प्राप्त कर सकते हैं?
हम्म। हम्म जी। हाँ, पेडी ट्रांसप्लांटर जिसको बोलते हैं। इसके लिए अभी जो बीज निगम के माध्यम से चेम्स योजना चलती है। चेम्स में किसान भाई अपने कृषि विभाग के कार्यालय में चाहे चॉइस सेंटर में जा करके उनके जो वेबसाइट है वहाँ पर जा करके अपना आवेदन दे सकते हैं।
जी जी। हम्म हम्म। हम्म।
आवेदन करने के बाद में फिर उनको पसंद के जो भी उनका मेक मॉडल के जो भी यंत्र लेना हो वहाँ पर अपने इच्छा अनुरूप वहाँ पर आवेदन भरते हैं और कृषक अंश राशि उनके जो बीज निगम के जो जिला प्रबंधक के कार्यालय हैं या फिर जहाँ पर उनके अधिकृत व्यक्ति हैं वो कृषक अंश राशि जमा करके अनुदान का लाभ इसमें ले सकते हैं।
हम्म। हम्म। जी जी।
और अनुदान पे कृषि यंत्र, ट्रैक्टर है या फिर स्प्रिंकलर पाइप है, सिंचाई पाइप है, ये सब उन किसानों को रियायती दर पे अनुदान पर किस जो केंद्र और राज्य पोषित योजनाओं में अनुदान का प्रावधान है।
अच्छा। हम्म। जी जी। तब ये मनो एखर बर आप लोग ग्राम गांव जो ग्राम सेवक हैं ग्राम वो ओखर से जाके संपर्क कर सकत किसान भाई मन।
हाँ हाँ बिल्कुल, हमारे जो कृषि विभाग के कार्यालय है, हमारे गांव स्तर पे ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी हैं, इनसे संपर्क कर लेंगे।
हम्म हम्म।
संपर्क करके अपने आवेदन भर करके वहाँ पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
जी। और आपो से डायरेक्ट ऐसा सुविधा है सही से किसान मन मन यहाँ के रायपुर में आके तो ओखर से मतलब सब प्रकार की सुविधा मिल जाए।
बिल्कुल, मुझसे भी मिल सकते हैं। हाँ हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं, मिल सकते हैं।
अच्छा हमारी ये सरकार जो है तेन सिंचित रकबा बढ़ाए बर कौन कौन से ऐसे योजना चाह है काबर की सिंचित योजना एक ऐसी चीज़ है जिन किसान मतलब खूब पोट करते हैं।
जी। जी। हाँ। सिंचाई साधन में वृद्धि के लिए छत्तीसगढ़ शासन जो कृषि विभाग है बहुत सारे योजनाएं जैसे चलाती हैं।
जी।
जैसे हम मैंने बताया अभी शाकंभरी योजना है, जैसे नदी नाले बह रहे हैं, बारहमासी नाला है या फिर मौसमी नाला है, वहाँ पर पंप लगा करके, विद्युत पंप, डीजल पंप लगा करके अपने पानी को खींच करके अपनी सिंचाई का रकबा बढ़ा सकते हैं, उसको शाकंभरी योजना बोलते हैं।
ऐसे। जी। अच्छा।
दूसरा एक नलकूप अनुदान की योजना है, नलकूप का खोदने और पंप लगाने के लिए अनुदान का है।
हम्म।
तीसरा एक योजना है कि उसमें स्प्रिंकलर पाइप ड्रिप के लिए सिंचाई के लिए फव्वारा सिंचाई, जिसको ड्रिप सिंचाई, बूंद बूंद टपक सिंचाई बोलते हैं, उसके लिए भी पाइपलाइन के और नोजल के लिए उसमें जो बिजली निगम के माध्यम से इसमें भी अनुदान है।
हम्म।
दूसरा ये है कि छत्तीसगढ़ सरकार जो है कृषि विभाग और मनरेगा जिला पंचायत ग्रामीण विकास के माध्यम से उसमें भी जैसे स्टॉप डैम बनाना है, चेक डैम बनाना है, छोटे सिंचाई तालाब बनाना है, ये शासकीय ज़मीन पे बनता है, जैसे निजी डबरी बनाना है मनरेगा में, तो इस प्रकार की योजनाएं चल रही हैं ताकि सिंचाई का रकबा बढ़े और अधिक से अधिक किसानों को इसका लाभ मिले।
अच्छा। तो जैसे सिंचाई स्टॉप डैम वगैरह किसान को नरवा मन अपन गांव के बीच में बनाना चाहते हैं, तो ओमा कोनो एक जन किसान लत नहीं दी शायद पंचायत के विभाग से किसी रंग से आई ओकर सब सुविधा है?
जी जी। उसमें जैसे हमारे विभाग कृषि विभाग में स्थल का चयन करते हैं तो उसमें छोटे छोटे जैसे चेक डैम बनाना है तो उसमें कैचमेंट एरिया को और जो प्रस्तावित सिंचाई कहाँ पर सिंचाई हो सकता है, स्थल का चयन महत्वपूर्ण बात है, पानी वहाँ पर रुकने चाहिए और उसमें सिंचाई होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो किसानों के समूह बना लेते हैं कि भाई कितने किसान लाभान्वित होंगे, उसका नक्शा खसरा विवरण वगैरह का पूरा विवरण रहता है और लाभान्वित किसानों की हितग्राही की संख्या रहती है, उसके हिसाब से वहाँ स्थल पर निर्माण होता है, तकनीकी स्वीकृति प्रशासकीय स्वीकृति होती है, फिर निर्माण करने के बाद में ग्राम पंचायत को हैंड ओवर करते हैं।
अच्छा। हम्म। जी। हम्म। हम्म। अच्छा, ओकर बाद की व्यवस्था सब ग्राम पंचायत के हाथ में रही
हाँ, ग्राम पंचायत और वो समूह करती है, कोई पानी की व्यवस्था करना है, उसको खोलना है, गेट को बंद करना है, गेट को खोलना है, पानी का उपयोग करना है, रख रखाव करना है, सारी जिम्मेदारी उनकी होती है।
जी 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 जी। जी जी।
निर्माण एजेंसी का काम निर्माण कार्य को बना करके उनको हैंड ओवर कर देना, उसका समुचित देख रेख करना।
अच्छा। जी, बहुत बहुत बढ़िया सुंदर जानकारी दी।
जी जी।
जैविक खातु खेती आजकल खूब ओकर महत्व भी है और आप जाना तो रासायनिक खातु के का का नुकसान हो सकत है ना, तो जैविक खातु के लिए हमारे किसान भाई मन ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग कराएं, बनावें, एखर पर का का योजना है सरकार के?
हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। जी। हाँ हाँ। जी। जैसे अभी महत्वाकांक्षी योजना है छत्तीसगढ़ सरकार का नरवा गरवा घुरवा बारी, जिसको हम लोग अंग्रेजी में एन जी जी बी कहते हैं, नरवा गरवा घुरवा बारी छत्तीसगढ़ के चार चिन्हारी एला बचाना है संगवारी।
जी जी। हम्म।
इस दिशा में प्राकृतिक संसाधन को उपयोग करके प्राकृतिक संसाधन को बचाना है और नैसर्गिक जो हमारे रिसोर्सेस है उसको हम लोग विकसित करके उसको उपयोग करना है और खेती को संरक्षित करना है।
हम्म।
इस दिशा में काम हो रहा है।
हम्म।
जैसे नरवा है, बहते हुए पानी है, उसको रोकना है और ज़्यादा से ज़्यादा जल स्तर को बढ़ाना है।
हम्म।
दूसरा गरवा है, पशुपालन को हमको बढ़ावा देना है और जो गोबर उनका जो निकलता है उसमें हम गौमूत्र से विभिन्न प्रकार के जैविक कीटनाशक बनाना है, गोबर का जैसे उत्पाद बनाना है, कंडा बनाना, हाँ हाँ, दिया जैसे अभी बिहान समिति जिला पंचायत रायपुर में बना रही है।
हम्म। जी जी। हम्म। सबसे उत्तम खाद बनते गोबर के तो। हम्म।
विभिन्न प्रकार के हमने महिला स्व सहायता समूह इसमें काम कर रहे हैं।
हम्म।
गोठान जहाँ पर हमारा बना हुआ है, गोठान में पशुओं को लाना है और पशुओं से गोबर एकत्र होगा, उस गोबर से हम गौमूत्र का जैविक खाद का वर्मी कंपोस्ट नड़े बनाना है।
हम्म।
और तीसरा घटक आता है उसमें घुरवा।
हम्म।
घुरवा मतलब हितग्राही मूलक है। मनरेगा के माध्यम से घर घर में हमारा जितना भी कचरा है, कचरा से हमको नडेप और केचुआ खाद बनाना है और जैविक और प्राकृतिक खाद को बढ़ावा देकर के ताकि उनकी खेती जो है काफ़ी समय तक टिकाऊ रहे, चिरस्थायी रहे और उत्पादक बने रहे।
हम्म।
और तीसरा आखिरी आता है बाड़ी, मतलब हमारी जो छोटे-छोटे बाड़ी है गांव में जो पुराने समय से चलते आ रहा है, अपने घर की ज़रूरतों के हिसाब से सब्जी उत्पादन करना है और पोषण वाटिका को बढ़ावा देना ताकि हमको सब्जी भी मिले।
हम्म। हम्म, हम्म।
एक अगर अच्छा उत्पादन होता है तो एक स्थायी आमदनी का एक स्थायी साधन निर्मित हो सके।
हम्म।
इस प्रकार से हमको नरवा, गरवा, घुरवा, बारी की दिशा में काम चल रहा है और ताकि किसानों को एक आमदनी का स्रोत भी मिले और एक प्राकृतिक जो हमारा संसाधन है वो संरक्षित भी हो सके।
हम्म। जी। अच्छा, ये जो केचुआ से जो खाद बनाए के गेंगरुआ जो खातू बनाते हैं, एखर पर अलग से कुछ सरकार के कुछ विशेष योजना है का कि कतेक हो सकत है, कतका कौन कौन किसान एखर लाभ ले सकत है, अकेला लेही के समूह बनाए रही तो उन्हें मतलब मिलही, एखर बारे में खूब सुने भी रहे हुए हैं।
जी। हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। जी, जी, जी। हाँ, नहीं, इसके लिए जो केचुआ खाद बनाने जिसको हम वर्मी कंपोस्ट टांका निर्माण बोलते हैं, इसमें रोजगार गारंटी योजना के माध्यम से हितग्राही मूलक प्रकरण भी बनता है, इसमें निःशुल्क बनता है और इसका भी लाभ ले सकते हैं जो हमारे ग्राम रोजगार सहायक गांव में है, ग्राम पंचायत के माध्यम से इसका प्रकरण तैयार करके जिला पंचायत में रोजगार सहायक के माध्यम से, हमारे कृषि विभाग ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी के माध्यम से भी।
जी। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा, रोजगार सहायक के द्वारा। जी। हम्म।
दूसरा, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के अंतर्गत हमारे विभाग में अभी जितने भी गौठान हैं उसमें भी वहाँ पर गौठान में एक प्रदर्शन के रूप में किसानों को प्रशिक्षण देने के लिए और बताने के लिए कि जैविक खाद का उत्पादन कैसे करना है, कैसे उपयोग करना है, कैसे मार्केटिंग करना है, सारी बातों के बारे में उनको प्रशिक्षण देना है।
हम्म। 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 जी जी।
जिसके लिए रोजगार गारंटी योजना और हमारे विभाग की योजना दोनों के माध्यम से इसका लाभ ले सकते हैं।
हम्म। अच्छा, ये करीब एकर बारे में।
जी। हाँ।
अच्छा, जैसे जैविक खातू बनाए बर का होथे कि शुरू में कभू कभू कोई फसल ला बो देते हैं और बाद में जोत के वही में डाल देते हैं, ऐसे घलो होथे।
हाँ।
तो एकर बर भी सरकार तरफ से कुछ लाभ मिलत है?
जी, जी। जैविक खाद के लिए जैसे ट्राइकोडर्मा है, ये बीजोपचार के लिए काम आता है, जैसे वर्मी कंपोस्ट है, नडेप का कंपोस्ट है, सिटी कंपोस्ट है, इसके लिए भी किसानों को अ, तो सोचना चाहिए कि हम खुद तैयार करें।
अच्छा।
इसके लिए किसी प्रकार का मार्केट से खरीदने की आवश्यकता ना हो, क्योंकि संसाधन हमारे घर में भी उपलब्ध है, हमारे आसपास में है, जैसे केंचुआ है, गोबर है, अ, कचरा है, तो उसको सड़ा करके हम अ, वेस्ट डिकम्पोजर का उपयोग करके बहुत जल्दी हम इसका खाद बना सकते हैं।
जी जी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमको कोशिश करना चाहिए कि हमको मार्केट से ये चीज़ें हमारे प्राकृतिक में उपलब्ध है, हमको खरीदना पड़े, खुद तैयार करें, खुद इसका उपयोग करें।
हम्म। जी तो सर, एक छो, छोटा संदेश है, तेकर बाद आज के चर्चा लागू बढ़ाबो।
जी।
तो संगवारी हो, आवा एक छोटे संदेश ले लेथन, ओकर बाद फिर आपके सेवा में हाजिर होबो।
जी, जी, जी। जी।
कहाँ चले?
वही सब बाहर
हमको मंडी जाना है। ऐसे क्या देख रही हो? अरे दहेज में स्कूटर आया है, ये बात पे इतराना जरूरी नहीं है, हमारा काम जरूरी है। अरे चार क्लास का पढ़ लिए, भाव खा रही हो, अंदर जाओ।
चलो।
भाव कहाँ खा रहे हैं? भाव तो दिए हैं।
हैं?
दहेज दिए हैं मतलब भाव दिए हैं। खरीद लिया है आपके बेटे को।
इज्जत से पूछेगा तो मिलेगा यूज करने, स्कूटर भी और बेटा भी।
पढ़ेगी बेटी तभी तो बढ़ेगी बेटी।
चलिए।
विराम के बाद संगवारी हो तुहर मन के फिर एक बार स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत। आवा संगी हो, आज के हमारे विषय लागू बढ़ाबो। आज के विषय लागू बढ़ाए के पहले हमारे किसान भाई के फोन है तेना ले लीन। हाँ हेलो हेलो
हेलो शर्मा जी नमस्कार।
नमस्कार भैया, कौन बोला, कौन बोला था संगवारी?
हेलो शर्मा जी नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार, कौन बोला था संगी?
मैं पुरुषोत्तम निर्मलकर करही बदर से बोला था भैया।
हाँ पुरुषोत्तम निर्मलकर जी, आपके बहुत बहुत
पुरुषोत्तम निर्मलकर बोला था जी करही बदर ले।
हाँ हाँ पुरुषोत्तम जी बहुत बहुत स्वागत, जय जोहार। पूछो।
हाँ मोर सवाल है शर्मा जी की असिंचित जमीन में शासन द्वारा कौन कौन से अनुदान प्रदाय किया जाता है, इस संबंध में जानकारी चाहिए था।
हाँ हाँ बहुत सुंदर प्रश्न पूछे हो, देखो अभी हमारे सर आप ला बताही, बताओ सर।
जी जी नमस्कार। अ, सिंचित जमीन में जैसे आपको सिंचित रकबा बढ़ाना है तो सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा कि स्रोत क्या है।
हाँ।
जैसे स्रोत में जैसे अगर नदी नाले के आसपास ज़मीन है तो और विद्युत लाइन है तो आप शाकंभरी योजना के अंतर्गत में विद्युत पंप भी प्राप्त कर सकते हैं। अगर बिजली नहीं है तो आप दो विकल्प है, एक तो सौर सुजला योजना है और दूसरा डीजल पंप का है जिसमें शाकंभरी योजना है। तो ये दो प्रकार के अगर सिंचाई स्रोत है, नदी नाला है तो आप उसका लाभ ले सकते हैं। अगर कोई स-, नदी लाने वगैरह नहीं है, तालाब नहीं है, तो आप, अ, नलकूप जो अनुदान की योजना है उसका आप नलकूप खुदा करके आप उसका सिंचाई रकबा में वृद्धि कर सकते हैं।
कतेक मिल जाई नलकूप में मतलब फायदा कतेक सर?
अ, कौन सा वर्ग के, के किसान है थोड़ा सा बताइए।
सर थोड़ा वो नहीं अपने इसने बता दे तीनों ला।
अ, ये समान वर्ग का अगर आप किसान होंगे तो पच्चीस हज़ार रुपये का अनुदान मिलेगा।
हाँ
अनुसूचित जनजाति और जाति के किसान होंगे तो तिरालीस हज़ार रुपये मिलेगा और अन्य पिछड़े वर्ग के किसान होंगे तो पैंतीस हज़ार रुपये अनुदान मिलेगा।
हम्म अतका सरकार ढाले मिल ही के नलकूप खुदवाए के नाम से।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल।
बहुत बढ़िया जानकारी मिल गई सर मतलब।
जी जी।
अच्छा ये कृषि पौध यंत्र ये काला कहिथे और एखर बर सरकार डार का है कृषि पौध संरक्षण यंत्र?
हम्म। अच्छा। हाँ, कृषि पौध संरक्षण मंत्र स्प्रेयर, स्प्रेयर है, डस्टर है, तो ये दवाई छिड़कने के काम में आता है।
अच्छा हाँ खेत में खेत पौधा बचाए के।
हाँ, खेत में पौधा बचाने के लिए। तो इसमें पचास परसेंट अनुदान का प्रावधान है, जिसमें बैटरी से चलने वाला भी स्प्रेयर है, हाथ से चलने वाला स्प्रेयर है, पावर स्प्रेयर भी है।
जी जी अच्छा। हम्म हम्म
तो इसमें पचास परसेंट अनुदान जो है सभी वर्गों के किसानों के लिए है, चाहे वो लघु सीमांत किसान हो, बड़े किसान हो, उसको पचास परसेंट छूट में कृषि विभाग के माध्यम से जो बीज निगम है वहाँ से मिलता है।
हम्म हम्म।
तो इसका लाभ हमारे ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी के यहाँ से प्रकरण बना करके लाभ ले सकते हैं इसका।
नहीं तो जैसे जो उन प्राइवेट दुकान में जाके किसान मन को ये यंत्र लेला नहीं तो मतलब फायदा मिली कि नहीं मिले कि किसी का रसीद जमा करे पड़ी का करे लगी?
हाँ, रसीद जमा कर सकते हैं, लेकिन लाइसेंसी व्यापारी हो, अधिकृत व्यापारी हो तो उसका भी लाभ उसको दे सकते हैं।
अच्छा सबो जगह के किसान मैंने व्यापारी
नहीं नहीं, कहीं से भी उठाएंगे तो लाभ नहीं मिलेगा उनको। जो व्यापारी है वो पंजीकृत हो और उसको अधिकृत जो छत्तीसगढ़ शासन कृषि विभाग ने उसका लाइसेंस दिया हो, सेल परमिशन दिया हो, अगर वो बिक्री कर सकता है तभी उसको अनुदान का लाभ मिल पाएगा।
अच्छा। अच्छा, कोई भी चाहे कोई भी यंत्र की बात हो।
हाँ, जैसे अभी चैम्प्स योजना में जैसे बताया मैं, कृषि यंत्रों के लिए चैम्प्स योजना है और ये पौध संरक्षण यंत्र के लिए तो हमारे कृषि विभाग में, बीज निगम में और जो पंजीकृत व्यापारी हैं, जो लाइसेंसी होंगे या जिसको सेल परमिशन है, उनके यहाँ से क्रय करने से लाभ ले सकते हैं।
हम्म, जी जी, हम्म। ये अच्छा, जो पाइप वाइप हुए है लेते हैं तेनो तकरो बर को दूसर दुकान से बीज निगम में ही जाके ले लगी बोला, प्रा, प्राइवेट दुकान से ले।
हाँ, वो बीज निगम, वो सब बीज निगम में है, चैम्प्स योजना में। हाँ, बीज निगम में ले सकते हैं, उसके लिए एजेंसी नहीं नहीं, प्राइवेट में नहीं है वो, जो बीज निगम के माध्यम से।
जी जी, बहुत बढ़िया। अच्छा, ये बाजार की जो व्यवस्था है, का है कि उत्पादन के जतका महत्व है उतके महत्व बाजार की व्यवस्था करत है।
जी। हाँ हाँ, बिल्कुल निश्चित रूप से।
अगर बाजार नहीं है तो किसान भाई लोग कुछ फायदा नहीं मिल पावे।
हाँ हाँ।
तो एखर पर सरकार द्वारा हमारे जो उत्पादन है कृषि खेती किसानी के ओकर बाजार पर का सुविधा है, कैसे टाइप के?
जी। जी जी। बाजार व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए अभी कुछ दिन पहले।
जी सर, पहले आप एक मिनट रोक देता हूँ, एक किसान भाई फोन दे पहले ले ले।
हाँ हाँ ठीक।
हाँ, हेलो हेलो,
हाँ हेलो।
हाँ संगी, आपके स्वागत है। कौन बोला था?
रामानिक जंघेल बोल रहा हूँ जी, बिजनापुर से, राजनांदगांव से।
वाह जी वाह वाह, आपका बहुत बहुत स्वागत है, जय जोहार।
जय जोहार।
हाँ पूछो।
मेरे को धान में जो इल्ली टाइप का हुआ है, माहू टाइप का, फफूंद फफूंद टाइप का उड़ रहा है बहुत ही, मेरे को सोचना पड़ रहा है कि कौन सा दवाई डालूं कर।
जी, अच्छा, दवाई कौन से डालना है एक बारे में तो नहीं, लेकिन दवाई डाले पर कुछ सहयोग जो उन्हें का मिल सकत है सरकार सलाह।
हम्म नहीं, मैं समझ गया आपकी बात को।
हम्म
आ, जो आ, जैसे माहो जैसे उड़ रहा है तो निश्चित रूप से वो भूरा माहो होगा। और
हम्म
हाँ हाँ हाँ।
अभी के समय जैसे लगातार बारिश हो रही है, इसमें इल्ली तो अलग चीज़ है, इल्ली जैसे दिख रहा होगा तो आपको तना छेदक है, और इल्ली जैसे दिख रहा होगा तो अगर आपको मच्छर जैसे उड़ रहा होगा तो आप ध्यान से देखेंगे पानी के जो ऐसे लेबल है उसके धान के तना में आसपास में चिपका रहता है, वो भूरा माहो होगा, लाइन से बैठे रहता है।
हाँ हाँ हाँ। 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 हाँ।
तो उसके लिए जो दवाई है वो आपको जो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय से अनुशंसित या हमारे क्षेत्र के ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी से पूछ लेंगे तो जो भी अनुशंसित दवा है उसका इस्तेमाल करेंगे तो उसमें आपको पचास परसेंट का जो आपकी कीमत है दवाई का, उसमें फिफ्टी परसेंट का लाभ आपको लगभग मिल जाएगा, या पाँच सौ रुपया प्रति हेक्टेयर जो दवाई लगेगा उसमें आपको लाभ मिल सकता है।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ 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 राजनांदगांव हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
आप कृषि विभाग में हमारे ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी होंगे, उनसे आप संपर्क करेंगे, पूरी बात आपको बताएंगे।
हाँ जी। हाँ जी।
आप फसलों को बचा सकते हैं इसके लिए।
बहुत सुंदर जानकारी मिली गयाराम सर।
जी जी।
अ, ये अब बाजार व्यवस्था के बारे में बतावत रहे हो कि सरकार डाले का का सुविधा और कैसे कैसे सहयोग।
हाँ हाँ, बाजार व्यवस्था के लिए जैसे कुछ दिन पहले होटल सयाजी यहीं रायपुर में हुए हैं, एक बायर सेलर मीट हुआ था।
हम्म। अच्छा।
मुख्य उद्देश्य था कि कृषि के विपणन को कैसे प्रोत्साहित किया जाए। छत्तीसगढ़ में हमारे अ, सरगुजा से लेकर के बस्तर तक विभिन्न प्रकार के कृषि उत्पादन होता है, जैसे सोयाबीन है, दलहन है, तिलहन है, और आजकल खासकर से आजकल जैसे मिलेट्स है, मिलेट्स जैसे बोलते हैं कोदो कुटकी रागी, इसके बाज़ार में आजकल बहुत ज़्यादा डिमांड है और हमारे बस्तर का पठार है और उत्तरी छत, पहाड़ी छत्तीस छत्तीसगढ़ जैसे सरगुजा है, वहाँ काफ़ी उत्पादन होने लगा, उसके ख़रीदार भी हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हाँ, एकदम सही बोले हो। हम्म। हम्म।
तो अभी कुछ एमओयू हुआ भी है और अभी उत्पादन के लिए एफपीओ बना करके हमारे जो कृषि विभाग के हमारे अधिकारी कर्मचारी लोग हैं और ग्रामीण किसान हैं, अपना किसानों का समूह बनाए हैं, फार्मर फेडरेशन, और फेडरेशन बना करके समूह बना कर उत्पादन भी कर रहे हैं और मार्केटिंग को प्रोत्साहित करने के लिए, उनको बेचने के लिए उनको एक बाज़ार भी उपलब्ध कराया, जैसे बस्तर वगैरह में एक ओपन हाट वगैरह भी है बाज़ार, उनको वैल्यू एडिशन करने के लिए, उसको मार्केटिंग के लिए, प्रोसेसिंग के लिए विभिन्न प्रकार की सहायता, उनको प्रशिक्षण, प्रदर्शन और मार्केटिंग की सुविधा भी एक प्लेटफॉर्म उपलब्ध करा रहे हैं, ताकि उनको बेचने के लिए एक सुविधा हो।
अच्छा। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और अपना आत्मा योजना हमारा चलता है, जिसमें किसान को प्रशिक्षण और मूल्य संवर्धन के लिए आत्मा योजना बोलते हैं, किसान को प्रशिक्षण, प्रदर्शन, भ्रमण वगैरह के लिए, ताकि दूसरे जगह जाएं, देखें उस कार्यक्रम को।
का योजना होते बा? जी जी। हम्म। हम्म।
तो बाज़ार को सुदृढ़ करने के लिए अब सरकार के द्वारा भी एक बायर सेलर मीट भी हुआ है, बाहर से लोग आए भी थे, यहाँ के किसानों के साथ में भी हुआ है, उत्पाद को पहचाने भी हैं और लोगों ने काफ़ी रुचि दिखाई है। तो निश्चित रूप से हमारा जो उत्पादन हो रहा है, जैसे व्हाइट राइस है, ब्लैक राइस है, ब्राउन राइस है, चावल विभिन्न प्रकार की प्रजातियाँ हैं, सोयाबीन है, दाल के बारे में हुआ है, हनी के बारे में है, और हाँ मधुरस के बारे में भी एमओयू हुआ है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। अच्छा, ये, ये मधुरस के बारे में? जी जी। एक मिनट भाई सर, हमको फोन ले ले लें, तो फिर बात लागू बढ़ाबो।
हाँ हाँ जी जी।
हाँ, हेलो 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 हेलो, हाँ संगी, कौन बोला था जी?
हाँ हेलो। हाँ नमस्कार भैया।
नमस्कार, कौन बोला था?
हाँ हेलो।
हेलो, हाँ संगी, कौन बोला था जी?
हाँ नमस्कार भैया।
नमस्कार, कौन बोला था?
चरण सिंह मरकाम।
हाँ जी, चरण सिंह जी, आपके स्वागत है। पूछो, का पूछना चाहत हो?
चरण सिंह मरकाम।
हाँ जी, चरण सिंह जी, आपके स्वागत है।
हाँ हाँ बोलो।
पूछो, का पूछना चाहत हो?
आ, सर आ, धान कटाई के बाद चना का खेती करना है, तो किस किस तरीके से मतलब खेती किसानी करना है, ये कुछ जानकारी लेना है सर।
हम्म।
जी जी।
अच्छा, चना के खेती के लिए सबसे पहले तो आप असिंचित में बोना चाहते हैं कि सिंचित में बोना चाहते हैं?
वो धान कटाई की बात कहा थे। हम्म, जी।
हाँ, धान कटाई के बाद निश्चित रूप से कुछ क्षेत्र में किसान भर्री में जैसे बोना हो, हाँ उतेरा में भी बोते हैं, लेकिन उतेरा से अच्छा उत्पादन अगर भर्री में बोना चाहते हैं तो सबसे पहले ये कि हरहुना किस्म का या मध्यम अवधि का धान बोना चाहिए।
हाँ, अमरोड़ा उतेरा बोथे हैं। हाँ हाँ।
तो जल्दी कटेगा तो चना की बुआई है वो समय पे होगा, नौ अक्टूबर लास्ट में या नवंबर के फर्स्ट वीक में, ताकि इल्ली वगैरह ना हो, कीट बीमारी से बचा जा सके।
हाँ हाँ। हम्म। अच्छा, जल्दी वो बोए में ये फायदा है।
बिल्कुल, समय का बहुत बड़ा महत्व है रबी की फसलों के लिए।
हम्म। हम्म।
तो आपकी ज़मीन कैसा है उसके आधार पे देखिए, सिंचित में भी होता है, असिंचित में भी होता है। वैसे चना की फसल को एक या दो पानी की आवश्यकता होती है, लेकिन भर्री ज़मीन है, ओल्हा है, कन्हार भूमि है, तो आपको सिंचाई की आवश्यकता भी नहीं होती है, ओल्हा में भी हो जाता है चना।
जी। हम्म। जी जी जी। जी जी
किस्में बहुत सारे हैं, बीज निगम में उपलब्ध है, बहुत सारी अच्छी अच्छी किस्में हैं, जैसे वैभव है, जे जी चौहत्तर वगैरह है, बहुत सारी चना में किस्में हैं, ये कर सकत हैं।
हम्म। एला कर सकत हैं। ते जी सर गैराम सर, आप बहुत बढ़िया जानकारी हमारे किसान भाई मन ला दे हवा और आपके दिए हुए जो जानकारी देकर मन फायदा उठाई, आप लोग बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी।
जय जोहार, जय जोहार।
धन्यवाद आपको बहुत, जय जोहार आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
तो संगी हो, शासन के खूब सारी योजनाएं हमारे छत्तीसगढ़ के किसान मन ला बढ़ोतरी करे बर आज बहुत अकन योजना के जानकारी आप मन ले हवा और ये सारी योजना के ला फायदा तुमन अपन गांव के जो ग्राम सहायक है, जो कृषि विस्तार अधिकारी तेखर पास जावा, तहाँ तुमन ला सबो प्रकार के जानकारी मिल जाही। आज बसत के अवैया दिन भर फिर एक नवा जानकारी लेके आपके सेवा में हाजिर होबो। तल घस जम्मू संगवारी मन ला जय जोहार।
जय जोहार।